दोस्तों, आदर, अभिनंदन, आभार। आज हम आपको एक ऐसे मंदिर के बारे में बतला रहे हैं जिसका निर्माण किसने किया और यह कब बनाया गया, इसकी जानकारी आज तक किसी को नहीं है। जिस मंदिर को मुगलों ने कई बार लूटा, कई विदेशी ताकतों ने इस मंदिर को जड़ से उखाड़ने की कोशिश की, कई बार इस मंदिर की संपत्ति को लूटा गया। जितना बार इस मंदिर को नष्ट करने के लिए दुष्ट पैदा हुए, उतनी ही बार इस मंदिर के पुनः निर्माण के लिए पुण्य आत्माओं ने जन्म लिया। आज हम आपको भारत के इतिहास के सबसे रहस्यमयी, अद्भुत और आश्चर्यजनक मंदिर के बारे में बताने जा रहे हैं। इसके पहले अगर आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं, इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया कर लें, ताकि ऐसी ही सामाजिक और धार्मिक जानकारियाँ आपको समय-समय पे मिलती रहें। दोस्तों, हम आपको बतला रहे थे कि सोमनाथ मंदिर एक हिंदुओं का पवित्र तीर्थ स्थल है, जिसकी गणना भगवान शिव के 12 ज्योतिर्लिंगों में सर्वप्रथम ज्योतिर्लिंग के रूप में होती है। गुजरात के सौराष्ट्र क्षेत्र के वेरावल बंदरगाह में स्थित इस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि इसका निर्माण चंद्रदेव ने करवाया था। इस मंदिर का उल्लेख ऋग्वेद में भी मिलता है। यह मंदिर हिंदू धर्म के उत्थान पतन का प्रतीक रहा है। अत्यंत वैभवशाली होने के कारण इतिहास में कई बार इस मंदिर को तोड़ा गया तथा पुनः निर्माण किया गया। वर्तमान भवन का पुनः निर्माण का आरंभ भारत के स्वतंत्रता के पश्चात लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल ने करवाया था और 1 दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी को भारत के राष्ट्रपति शंकर दयाल शर्मा ने इसे पुनः राष्ट्र को समर्पित किया था। सोमनाथ मंदिर विश्व प्रसिद्ध धार्मिक पर्यटन स्थल है। मंदिर के प्रांगण में रात सात बज के तीस मिनट से लेके आठ बज के तीस मिनट तक एक घंटे का साउंड लाइट शो चलता है, जिसके सोमनाथ मंदिर का बड़ा ही सुंदर तरीके से सचित्र वर्णन किया जाता है। लोक कथाओं के अनुसार यहीं पर भगवान श्री कृष्ण ने अपना देह त्याग किया था। इस कारण इस क्षेत्र का और भी महत्व बढ़ जाता है। प्राचीन हिंदू ग्रंथों के अनुसार सोम अर्थात चंद्र ने प्रजापति राजा दक्ष की 27 कन्याओं के साथ विवाह किया था, लेकिन अपनी सभी पत्नियों में वह रोहिणी नाम की पत्नी को सबसे अधिक प्यार और सम्मान किया करता था। अपनी बाकी बेटियों के साथ वह अन्याय होते देख क्रोध में आकर राजा दक्ष ने चंद्रदेव को श्राप देते हुए कहा कि अब हर रोज तुम्हारे तेज कम होता रहेगा। इस श्राप के फलस्वरूप हर दूसरे दिन चंद्रदेव का तेज घटने लगा। श्राप से विचलित होकर चंद्रदेव ने भगवान शिव की आराधना शुरू कर दी। चंद्रदेव की आराधना से भगवान शिव प्रसन्न हो गए और चंद्रदेव के श्राप का निवारण किया।
कहते हैं कि चंद्रदेव का कष्ट दूर होते ही उन्होंने भगवान शिव की स्थापना यहाँ करवाई और तब से यहाँ विराजित भगवान शिव भोले भंडारी का नाम सोमनाथ पड़ गया। एक दूसरी मान्यता के अनुसार भगवान श्री कृष्ण भालुका तीर्थ पर विश्राम कर रहे थे, तभी एक शिकारी ने उनके पैर के तलवे में पद चिन्ह को हिरण की आंख समझकर धोखे से तीर मारा। यहीं पर से भगवान श्री कृष्ण ने अपने देह का त्याग किया और यहीं से वह वैकुंठ के लिए प्रस्थान कर गए। इस स्थान पर बड़ा ही सुंदर कृष्ण मंदिर भी बना हुआ है। प्राचीन धर्म ग्रंथों के अनुसार इस मंदिर का निर्माण चंद्रदेव ने किया था, पर बुद्धिजीवी कोई धार्मिक ग्रंथों के आधार पर विश्वास नहीं करते, इसलिए इस मंदिर का मूल निर्माण और तिथि अज्ञात है। प्राय काल में सोमनाथ मंदिर को नष्ट किया गया और फिर से इसका निर्माण किया गया। गुजरात के वेरावल बंदरगाह में स्थित इस मंदिर की महिमा और ख्याति दूर दूर तक फैली हुई थी। अरब यात्री अलबरूनी ने अपने यात्रा वृत्तांत में इसका वर्णन किया है, जिससे प्रभावित होकर महमूद गजनवी ने सन दस सौ चौबीस वन जीरो टू फोर में सोमनाथ मंदिर पर हमला किया। उसने यहाँ से 20 लाख दिनार की लूट की और आधा शिवलिंग को भी खंडित कर दिया। इसके बाद प्रतिष्ठित की गई शिवलिंग को 1300 ईस्वी में अलाउद्दीन की सेना ने खंडित किया। इसके बाद भी कई बार मंदिर के शिवलिंग को खंडित किया गया। कहा जाता है कि आगरा के किले में देव द्वार सोमनाथ मंदिर के ही हैं। एक उत्कृष्ट शिलालेख के अनुसार कुमारपाल ने ग्यारह सौ उनहत्तर में इस मंदिर को एक उत्कृष्ट पत्थर में बनवाया और इसे गहनों के साथ सजा दिया गया। फिर बाद में बारह सौ निन्यानवे में उल्लेख खान के नेतृत्व में अलाउद्दीन खिलजी की सेना ने वाघेला वंश के कारण देव द्वितीय को पराजित किया और सोमनाथ मंदिर को फिर से नष्ट कर दिया। हसन निजाम के ताज उल नासिर के मुताबिक सुल्तान ने दावा किया कि उसके तलवार के दम पर पचास हजार काफिरों को नर्क भेजा और बीस हजार से भी अधिक दास बनाए। अब एक अन्य में कहा जाता है कि कान्हा देव जो कि जालौर के राजा थे, उन्होंने बाद में खिलजी की सेना को हराकर खंडित शिवलिंग को वापस प्राप्त किया और सभी बंदियों को मुक्त कराया। कहते हैं कि तेरह सौ पंचानवे में इस मंदिर को फिर से नष्ट कर दिया गया और चौदह सौ इक्यानवे में गुजरात के सुल्तान महमूद बंदा इसे अपमानित भी किया था। पंद्रह सौ छियालीस ईस्वी में गोवा में स्थित पुर्तगाली ने सोमनाथ में गुजरात के बंदरगाह और कस्बा पर हमला किया और कई मंदिरों को नष्ट कर दिया, जिसमें सोमनाथ मंदिर भी एक था। वर्तमान समय में सोमनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण भारत के स्वतंत्रता के पश्चात लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल ने करवाया था। सोमनाथ मंदिर के दक्षिण में समुद्र के किनारे एक स्तंभ मौजूद है। उसके ऊपर एक तीर रखकर संकेत दिया गया है कि सोमनाथ मंदिर और दक्षिण ध्रुव के बीच पृथ्वी का कोई भी भूभाग नहीं है। मंदिर के पृष्ठ भाग में स्थित प्राचीन मंदिर के बारे में मान्यता है कि यह पार्वती जी का मंदिर है।
सोमनाथ जी के मंदिर का संचालन और व्यवस्था सोमनाथ ट्रस्ट के अधीन है। सरकार ने ट्रस्ट को ज़मीन, बाग, बगीचे देकर आय का प्रबंध किया है। यह तीर्थ पितृगण के साथ नारायण बलि आदि कर्मों के लिए भी प्रसिद्ध है। चैत्र, भाद्र, कार्तिक महीनों में यहाँ स्नान करने का विशेष महत्व है। इन तीन महीनों में यहाँ श्रद्धालुओं की भीड़ बहुत ज़्यादा होती है। इसके अलावा यहाँ तीन नदियाँ हिरण, कपिला और सरस्वती का महासंगम भी होता है। इस त्रिवेणी स्नान का विशेष महत्व है। सोमनाथ मंदिर के समय काल में अन्य देव मंदिर भी थे। इसमें भगवान शिव के 135, भगवान विष्णु के पाँच, देवी के 25, सूर्य देव के 16, गणेश जी के पाँच, नाग मंदिर एक, क्षेत्रपाल मंदिर एक, उन्नीस कुंड और नौ नदियाँ बताई जाती हैं। एक शिलालेख में विवरण है कि महमूद के हमले के बाद 21 मंदिरों का निर्माण किया गया था। संभवतः इसके पश्चात भी अनेकों मंदिर बने होंगे। चार धामों में से एक धाम भगवान श्री कृष्ण की द्वारिका सोमनाथ से करीब 200 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ पर प्रतिदिन द्वारिकाधीश के दर्शन के लिए देश विदेशों से हजारों श्रद्धालु दौड़े चले आते हैं। यहाँ गोमती नदी स्थित है। इसके स्नान का विशेष महत्व बताया गया है। इस नदी का जल सूर्योदय पर बढ़ जाता है और सूर्यास्त पर घट जाता है, जो सुबह सूर्य निकलने से पहले मात्र एक या दो फीट ही रहता है। विश्व प्रसिद्ध सोमनाथ मंदिर आदि अनंत है। इसका सर्वप्रथम निर्माण काल अज्ञात है। हर काल में इस मंदिर को बुरी ताकतों ने लूटा और शिवलिंग को खंडित किया। इसके बावजूद आज भी अपने भक्तों के लिए सोमनाथ मंदिर में विराजित शिवलिंग और यह मंदिर पूरे भव्यता के साथ दुनिया के सामने खड़ा है। यह मंदिर उन सभी बुरी ताकतों के लिए एक मिसाल है और सबसे बड़ा उदाहरण है जो यह दर्शाता है कि आखिर कितना भी अंधेरा हो, जीत हमेशा उजाले की होती है और चाहे कितनी भी बुराई हो, जीत हमेशा सच्चाई की होती है। दोस्तों, अपने जीवन काल में इस भव्य सोमनाथ मंदिर का दर्शन आप सभी जरूर कीजिए और अगर आपने इस मंदिर के दर्शन किए हैं तो अपने अनुभव हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया कर लें, ताकि ऐसी ही अजीब, अद्भुत सामाजिक और धार्मिक जानकारियों से आप अवगत होते रहें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय सोमनाथ।